Hello everyone, welcome to Competitive Pathshala. तो क्या हाल है आप सभी के? आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम लोग IIT ISM dhanbad 2022 का जो जूनियर असिस्टेंट का पेपर हुआ था उसमें कैटेगरी वाइज क्या Cut off गई थी और इसके बाद में कितने नंबर ऑफ़ एप्लीकेंट्स से अटेंडेंस क्या थी, वो सारी बातें इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। वेन्यू कहाँ पे रहने रहने वाला है, इसके बाद और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आप अगर आप इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ये सारी चीज़ें आपके लिए जानना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल से पहली बार जुड़े हैं सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि जो भी जॉब अपडेट्स हैं वो आपको मिलती रहें। तो ये हैंड रिटन सारी चीज़ें हैं जो एनालिसिस करेंगे हम लोग, और ये सारा डेटा जो है ऑफिशियली है और कलेक्ट किया हुआ है, इसीलिए मैंने सारा एक जगह लिख लिया है ताकि आप लोग को प्रोवाइड कर सकूं। ओके, बहुत सारे ये जो भी सारे डाउट्स हैं उसके रिगार्डिंग ये वीडियो है। एक वीडियो में बहुत सारे आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। ये बहुत सारे ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे थे। तो पेपर का पैटर्न क्या होने वाला है इसको लेकर सबको डाउट है। तो पेपर का पैटर्न आप पिछले साल जैसा ही मान के चलिए। ओके, 100 मार्क्स का आपका Screening test होगा जो क्वालिफाइंग होगा। उसके बाद आपका 80 मार्क्स का डिस्क्रिप्ट माफ़ कीजिएगा Mains होगा, इसमें इंग्लिश और मैथ्स ही है सिर्फ। और उसके बाद आपका सीपीटी और Skill test होगा। सीपीटी मतलब कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, और Skill test में आपका Typing test होगा। वो कैसे हुआ था उसके बारे उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ओके, तो 17 अप्रैल 2022 को पहला पेपर हुआ था Screening test, और वेन्यू कहाँ कहाँ पे मिला था? Dhanbad, रांची, बोकारो और Deoghar. Okay, total number of candidate आपके 19,000 प्लस थे, 19,000 मतलब 20,000 के आसपास थे, आप इतना मान के चलिए। ओके, यहाँ पे आपको समझ में आएगा। Total number of valid applicants, यहाँ वैलिड मैंने लिखना भूल गया, 16,615 थे नोटिस के हिसाब से, मतलब जो एलिजिबिलिटी वगैरह रहती है उसके हिसाब से। और 2,348 ऐसे कैंडिडेट थे जिनका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया। उन 49 ऐसे एप्लीकेंट्स थे जो एक्स सर्विसमैन थे और कुछ कॉपीज़ वगैरह इसेंशियल सबमिट नहीं करने की वजह से उनको फिर से बुलाया गया था, जिसमें से 28 लोगों को फिर से चुना गया जो कि उस लिस्ट में शॉर्ट लिस्टेड नहीं थे। ओके, नेक्स्ट है total number of applicants. Total वही 20,000 के आसपास, यहाँ मैंने 19 लिखा है। अटेंडेंस क्या रही थी, तो अटेंडेंस आप देख सकते हैं सोलह सोलह हज़ार टोटल, सोलह हज़ार प्लस जो थे लोगों ने अप्लाई किया था, और 25 टू 30% इसका अटेंडेंस था।
Cut off की बात करें प्री की, Screening test की, तो यहाँ पे आउट ऑफ नब-, आउट ऑफ नब्बे दिखा रहा है, मतलब सौ मार्क्स का पेपर था बट दस क्वेश्चन जो थे वो आपके गलत थे, इसीलिए यहाँ पे आउट ऑफ नाइन्टी दिखा रहा है। ठीक है, तो Cut off जो गया था ऑफिशियल वो जनरल ओबीसी का फिफ्टी वन गया था, एसटी का जो Cut off गया था वो फोर्टी फोर गया था, पीडब्ल्यू, पीडब्ल्यूडी का cut off forty six, EWS का फोर्टी फाइव और एससी का फोर्टी सेवन गया था। ये आपका Cut off गया था Screening test का आउट ऑफ नाइन्टी। ओके, और टोटल कितने लोग क्वालिफाई हुए थे? टोटल आपके आठ सौ सतहत्तर लोग क्वालिफाई हुए थे, आठ सौ सत्तर स्टूडेंट क्वालिफाई हुए थे चार हज़ार दो सौ बासठ में से। और कैटेगरी वाइज कितने कितने लोग क्वालिफाई हुए थे देख लेते हैं। सबसे ज़्यादा ओबीसी में तीन सौ पचपन स्टूडेंट क्वालिफाई हुए थे, जनरल में दो सौ चालीस, उसके बाद एससी में एक सौ दो, ईडब्ल्यूएस में एक सौ, माफ़ कीजिएगा, एससी में एक सौ दस, ईडब्ल्यूएस में एक सौ दो, एसटी में सिक्सटी वन और पीडब्ल्यूडी में नाइन कैंडिडेट्स जो थे आपके Mains के लिए क्वालिफाई किए थे। हाईएस्ट मार्क्स क्या था? तो हाईएस्ट मार्क्स था आपका seventy eight out of ninety. Okay, अब बात करते हैं कि इस बार जो है एक्सपेक्टेड Cut off क्या जा सकती है इस पोस्ट के लिए। तो आप मोटा मोटी मान के चलिए कि ये आउट ऑफ नाइन्टी दिखा रहा है, अगर आउट ऑफ हंड्रेड अगर हम लोग मान के चलें तो आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कितना Safe score रहने वाला है। और जनरल ओबीसी उस कैटेगरी वाइज में आपको Safe score बता देता हूँ, जिससे आपको अंदाज़ा, अंदाज़ा हो जाए कि Screening test के लिए आपको कितना स्कोर करना पड़ेगा। ओके, Mains का भी प्रिपरेशन वगैरह करते रहिए, उसको ध्यान में रखते हुए, और साथ ही साथ Skill test वगैरह का भी प्रिपरेशन करते रहिए, सीपीटी का भी। और उसके रिगार्डिंग भी अगर मान लीजिए कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। ऑलरेडी हमने सीपीटी के लिए, हाँ, सीपीटी का previous ईयर का पेपर है हमारे पास, जो कि आपको मॉक, अगर आप मॉक बाई करते हैं हमारा तो आपको मिलेगा। सात मॉडल पेपर है, ओके, सात मॉडल पेपर है विद सॉल्यूशन, और चार प्रीवियस ईयर पेपर हैं, जिसमें से दो पेपर ऑफिशियल आपका IIT ISM Dhanbad का है Screening test का। ओके, तो आप चाहें तो परचेज़ कर सकते हैं। और सीपीटी का भी आपको एक प्रीवियस ईयर का पेपर प्रोवाइड किया जाएगा। तो इस बार अगर मोटा मोटी मान के चलिए तो अटेंडेंस में वही रखता हूँ, टोटल नंबर ऑफ़ एप्लीकेंट्स वही रखता हूँ बीस हज़ार के आसपास, या अगर मैक्सिमम भी मान के चलिए तो ट्वेंटी टू ट्वेंटी फोर या थ्री के आसपास हो सकता है। Cut off और Safe score की अगर हम लोग बात करें आउट ऑफ हंड्रेड, तो जनरल और ओबीसी के Cut off में देखिए कोई डिफरेंस था नहीं, तो हम लोग वही लेके चलेंगे। जनरल और ओबीसी का Cut off लगभग आप मान के चलिए कि 60 से लेके 62 के आसपास रहने वाला है। मैक्सिमम मैं बता रहा हूँ कि बेस्ट Safe score यही होना चाहिए। आप चाहें तो आप तो बहुत लोग ये भी करेंगे, ये लोग बोलेंगे कि बहुत ज़्यादा हो जा रहा है, इतना ही होना चाहिए जो भी, बट एक Safe score जनरल और ओबीसी के लिए 100 के पेपर में मिनिमम इतना होना चाहिए। ओके, चाहे अटेंडेंस कितनी भी कम हो, आप अपना बेस्ट दीजिए। नेक्स्ट है आपका एससी। एससी की अगर बात करें हम लोग तो 55 टू 60 के आसपास आप देख सकते हैं, 55 टू 60 के आसपास ही इसका Safe score बेस्ट रहेगा एससी का। एसटी का भी आप मान के चलिए वही है। ओके, दो नंबर हो सकता है, दो से तीन नंबर इधर उधर हो, कम ही होगा। तो आप अगर एसटी की हम लोग बात करें तो 52 टू 58 के आसपास आउट ऑफ 100। और पीडब्ल्यूडी की बात करें, एक्स सर्विसमैन की पीडब्ल्यूडी की अगर हम लोग बात करें तो आपका 45 टू 50 के आसपास। और इसके बाद ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 45 टू 50 के आसपास हो सकता है। ईडब्ल्यूएस बहुत लोगों ने बनवा लिया है तो हो सकता है ईडब्ल्यूएस का Cut off भी ज़्यादा जाए, ये हो सकता है। ओके, तो ये चीज़ें ध्यान में रखिएगा। और जो भी डेटा वगैरह यहाँ दिया गया है बिल्कुल ऑथेंटिक है। और वीडियो को शेयर कीजिएगा, जो भी डाउट्स वगैरह है कमेंट करके पूछ सकते हैं। मॉक अगर आपको परचेज़ करना है तो कैसे परचेज़ कर सकते हैं, eight nine one zero four zero three zero one seven इस नंबर पे आपको व्हाट्सअप करना है, आपको डिटेल्स वहाँ पे बता दिया जाएगा। सात मॉडल पेपर मिलेंगे विथ सॉल्यूशन और चार आपको प्रीवियस ईयर पेपर मिलेंगे, टोटल ग्यारह पेपर मिलेंगे। इसके बाद एक सीपीटी का भी पेपर आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ओके, तो बहुत हेल्पफुल रहेगा और बहुत बेनिफिशियल रहेगा, आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी डाउट होगा कमेंट करके पूछ लीजिएगा। जय हिंद, धन्यवाद।